Hello students, welcome back once again. हम लोग अब बात करेंगे लिमिट jee main में जो ट्रिक्स इस्तेमाल होती हैं जिससे हम लोग क्वेश्चन को शॉर्ट कर सकते हैं। आज उसकी बात करेंगे ट्रिक नंबर 4 की। देखो ट्रिक नंबर 4 हमारे पास है लॉपिटल रूल। हाँ, इसको लिखते हैं हम एल हॉस्पिटल रूल, लेकिन पढ़ते हैं लॉपिटल रूल। यहाँ पे एच क्या हो जाएगा, साइलेंट हो जाएगा। लॉपिटल रूल हमको क्या कहता है कि अगर हमारे पास लिमिट है x tends to a और हमारे पास फंक्शन है f of x upon g x, और अगर हम लोग ने x equal to a इसके अंदर रखा और f of a और g of a ये दोनों जो है या तो 0 अपॉन 0 हो जाए, जैसे हमने x equal to a रखेंगे या तो 0 अपॉन 0 हो जाए या तो फिर इंफिनिटी अपॉन इंफिनिटी हो जाए। अगर इस टाइप का केस हमको मिल रहा है तो हम लोग क्या कर सकते हैं, हम लोग लॉपिटल रूल अप्लाई कर सकते हैं। यानी लॉपिटल रूल किसके लिए अप्लाई होगा, 0 अपॉन 0 या इंफिनिटी अपॉन इंफिनिटी के लिए अप्लाई होगा। दूसरी चीज, लॉपिटल रूल उसी के लिए अप्लाई होगा जो फंक्शन डिफरेंशिएट कर सकते हैं, क्योंकि यहाँ पर हमारे लिए डिफरेंशिएशन इंपॉर्टेंट है। तो हम क्या करेंगे, अगर ये कंडीशन हमको मिलती है तो we will differentiate it f dash x upon g dash x, फिर x tends to a substitute करके देखेंगे। अगर फिर 0 अपॉन 0 मिल रहा है तो फिर हम लोग लॉपिटल रूल अप्लाई करेंगे, फिर डिफरेंशिएट कर देंगे एक बार और अगर फिर लॉपिटल देखेंगे 0 अपॉन 0 मिल रहा है, फिर तीसरी बार हम कब तक करेंगे, जब तक ये कंडीशन 0 अपॉन 0 की खत्म हो जाए। जैसे ही कंडीशन खत्म हो जाएगी हमको क्या करना है, फिर हमको चेक करना है लिमिट को, और फिर लिमिट को क्या करना है, सॉल्व करना है। तो जैसे हम लोग लॉपिटल अप्लाई करते हैं तो हमारा क्वेश्चन जो होता है इजी हो जाता है हमारे लिए। ठीक है, बहुत ही इजी है, ज्यादा ट्रिक नहीं है, लेकिन बहुत ही इंपॉर्टेंट है, बहुत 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 इंपॉर्टेंट ये टेक्निक है। अब देखिए <coughs> लॉपिटल रूल में क्या बताया मैंने, पहले हमको चेक करना है। हमारे पास एक एग्जांपल है, the value of the limit x tends to infinity. अगर मैंने इंफिनिटी रखा है यहाँ पर तो x raise to infinity क्या देगा मुझको, इंफिनिटी रेस टू 5 और 5 raise to infinity. Infinity raise to 5 is infinity, 5 raise to infinity is infinity. So we are getting a condition of infinity upon infinity. ये कंडीशन मिल रही है। अब इंफिनिटी अपॉन इंफिनिटी की कंडीशन है तो हम लोग क्या कर सकते हैं, लॉपिटल अप्लाई कर सकते हैं। अब करना क्या है हमको लॉपिटल में, f dash x upon g dash x, तो इसको डिफरेंशिएट करो। जब अब क्या हो जाएगा इसके अंदर, हम इसको डिफरेंशिएट करेंगे तो यहां पर हमारे पास आएगा limit x tends to infinity, इसको डिफरेंशिएट करेंगे ये आएगा 5x raise to 4 upon यहाँ आएगा क्या, 5 raise to x log 5। क्या आ गया। अब अगर मैं इंफिनिटी रखता हूं x tends to infinity, again infinity raise to 4 will give me infinity, 5 raise to infinity will give me Infinity, it's again a kind of infinity upon infinity. फिर से डिफरेंशिएट करो एक बार और, तो एक बार और डिफरेंशिएट करेंगे तो क्या आएगा, ये x to 4 है, क्या आ जाएगा 4 x to 3, 4 5 का कितना होता है 20, तो 20 x to 3, 5 raise to x का 5 raise to x again log 5, तो log 5 का स्क्वायर हो गया। फिर अगर मैं इंफिनिटी रखता हूँ, देखो इंफिनिटी का क्यूब इंफिनिटी एंड इंफिनिटी, तो यहाँ फिर मुझे इंफिनिटी अपॉन इंफिनिटी मिल रहा है। फिर से डिफरेंशिएट करो इसको, तो limit x tends to infinity क्या आ जाएगा 23 जा 60 x square upon 5 raise to x then log 5 का पावर 3। अब फिर रखता हूँ इंफिनिटी, इंफिनिटी का स्क्वायर अगेन इंफिनिटी, ये भी इंफिनिटी, तो मुझे और आगे बढ़ते जाना है, ठीक है। अब इसके बाद में limit x tends to infinity ये कितना हो जाएगा 120x upon 5 raise to x log 5 the whole raise to 4। Again we are getting infinity upon infinity, एक बार और डिफरेंशिएट कर दो तो limit x tends to infinity यहाँ जाएगा 120, जाएगा 5 raise to x and log 5 raise to 5। अब ऊपर का x हट गया, अब अगर हम इंफिनिटी रखते हैं तो ऊपर क्या मिलेगा 120 कांस्टेंट नंबर, नीचे क्या मिल रहा है हमको infinity, constant number divided by infinity is 0, तो हम लोग क्या मिलेगा यहाँ पर आंसर मिल जाएगा 0। तो हमारा आंसर कौन सा राइट है, हमारा आंसर ये वाला राइट है। बात समझ में आ गई। तो ये समझाने के लिए था, इसके लिए हमने पूरा इसको डिफ्रेंशिएट किया। अब हम लोग डेरिवेटिव्स का अगर हमको अच्छे से आता है तो हमको मालूम होना चाहिए कि x raise to n का डेरिवेटिव जब हम लोग लेते हैं x raise to n d by dx of x raise to n, तो ये हमेशा क्या देगा n x raise to n minus 1 देगा। तो ये कहाँ पे जाके रुकेगा, ये nth order पे कांस्टेंट देगा। Nth order पे क्या करेगा, ये हमको कांस्टेंट देगा। यानी अगर मैं इसको x raise to n को डिफरेंशिएट करते जाऊं n times तो मुझे n order पे क्या दे देगा, कांस्टेंट दे देगा। और n plus 1 क्या होगा, हमेशा जीरो होगा। यानी derivatives of n plus 1 और n plus 1 x raise to n ये हमेशा क्या देगा मुझको, जीरो देगा। तो यहाँ पे मुझे दिख रहा है कि ये कितना है, x raise to 5 है, तो मैं क्या बोलूंगा कि ये फोर्थ ऑर्डर तक मुझे क्या देगा, फोर्थ ऑर्डर तक कांस्टेंट 5 है तो 5 ऑर्डर तक मुझे कांस्टेंट दे देगा, और सिक्स्थ ऑर्डर क्या देगा, जीरो देगा। तो ये मेरा हमने इसको लिए थे तो first derivative, second derivative, third derivative, fourth derivative, fifth derivative. Fifth पे ये क्या दे दिया मुझे, कांस्टेंट दे दिया। अब सिक्स निकालता मैं तो क्या देता मुझको, जीरो देता। तो हमको डायरेक्ट इधर से देखना है कि फिफ्थ ऑर्डर पे क्या दे देगा, कांस्टेंट दे देगा, और ये कांस्टेंट नहीं देगा, ये कंटिन्यूअस हमको वेरिएबल देते रहेगा। तो हमारा आंसर क्या रहेगा, जीरो। ये शॉर्टकट हम लोग अप्लाई कर सकते हैं। बात समझ में आ गई। अब मिलते हैं कुछ और क्वेश्चन के साथ में, इसके कुछ और क्वेश्चन हम लोग देख लेते हैं इसके अंदर क्या क्या है।
देखिए क्वेश्चन हमारे पास है, if f of x is equal to 3x raised to 10 minus 7x raised to 8 plus 5x raised to 6 minus 21x cube plus 3x square minus 7, then limit alpha tends to 0 f of 1 minus alpha minus f of 1 upon alpha cube plus 3 alpha is। Question का आंसर पूछा हमको कि इसकी लिमिट क्या होगी। चार ऑप्शन हमारे पास दिए हैं, AIEEE 2012 में ये क्वेश्चन पूछा हुआ है। अब देखिए क्वेश्चन में हमको दिया हुआ है कि लिमिट क्या होगी, तो यहाँ पे हमको सबसे पहले क्या देखना है, 1 माइनस अल्फा दिया हुआ है, ठीक है। अब अगर मैंने <coughs> अल्फा इक्वल टू 0 रख दिया इधर पे, अल्फा इक्वल टू 0 रखा तो मुझे मिलेगा f of 1, और यहाँ ऑलरेडी f of 1 है तो f of 1 minus f of 1 क्या देगा मुझको, 0 देगा। अल्फा क्यूब, तो यहाँ 0 रख दिया तो 0, 3 इंटू अल्फा 0। तो मुझे जो लिमिट दे रहा है, इस लिमिट में मुझे क्या दे रहा है, ये 0.0 का टाइप है। जब ये 0.0 का टाइप है तो मैं क्या कर सकता हूँ, एल हॉस्पिटल अप्लाई कर सकता हूँ। तो मैं एल हॉस्पिटल इधर पे अप्लाई करूंगा, लिमिट x tends to 0, तो मुझे क्या देगा, f of x है तो ये f dash of 1 minus alpha देगा। चेन रूल में अप्लाई करूंगा तो 1 माइनस अल्फा, तो 1 का डेरिवेटिव 0, अल्फा का -1 आएगा मेरे पास, ठीक है, minus f of 1, f of 1 already constant है, कांस्टेंट का डेरिवेटिव क्या होता है 0, यहाँ क्या मिलेगा मुझको अपॉन 3 अल्फा स्क्वायर प्लस 3, या क्या, ठीक। बस अब करना क्या है अपने को, अब यहाँ पर हम लोगों को जो है अल्फा 0 रख दो, अल्फा क्या कर दो, 0 रख दो, तो मुझे क्या मिलेगा, क्या मिलेगा f dash of minus f dash of 1, क्योंकि यहाँ पर अल्फा 0 रख दिया, ये क्या बचेगा, माइनस इधर आ जाएगा, ये 3 अल्फा स्क्वायर, ये 0 क्या बचेगा 3। तो मेरे पास आ रहा है f dash 1 upon 3। तो हमने फर्स्ट स्टेप में देखा कि 0.0 आ रहा है, जैसे 0.0 आ रहा है हमने डिफरेंशिएट कर दिया f dash x upon g dash x। इसके बाद जब अल्फा रख रहे हैं तो 0.0 की कंडीशन नहीं मिल रही है, नहीं मिल रही है, तो हम लोग f dash x upon f of further L hospital नहीं अप्लाई कर सकते। अब हमारा आंसर ये आ गया, बस खत्म। हमारा आंसर ये। अब हमारे पास f of x क्या है, ये हमको f dash x निकालना है, तो f dash x क्या होगा, f dash x होगा यहाँ पे x raise to 10 है तो 10x raise to 9, तो ये हो जाएगा 30x raise to 9, ये हो जाएगा कितना 7 8 56x raise to 7, ये हो जाएगा 5 6 30x raise to 5, ये आ जाएगा -63x raise to 2 plus 6x minus derivative of 7 is 0। बस अब क्या करना है, 1 रख दो, 1 रख के देखो कितना आता है। तो यहाँ f of 1 हमने निकाला तो यहाँ देखो यहाँ आएगा कितना 30, यहाँ आएगा कितना 56, तो यहाँ आएगा 30 माइनस 56 प्लस 30 माइनस 63 प्लस 6। इसको हम सॉल्व करेंगे तो 30 30 कितना हो गया 60, 60 इसमें से जाएगा कितना बचेगा 66 हो गया, 63 यानी कितना आ रहा माइनस 53 आ रहा है। ठीक है, माइनस 53 अगर मैं इधर रखता हूँ तो आंसर क्या आ जाएगा 53/3, यानी हमारा यह आंसर हो जाएगा 53/3, है ना आसान। अच्छा अब आ जाओ दूसरा क्वेश्चन सॉल्व करते हैं। The value of limit x tends to 0 1 upon x tan inverse of x plus 1 upon 2x plus 1 minus pi by 4 is, ये पूछा है किसमें, jee main में 2013 में। तो देखो इधर पे 0 मैं रखता हूं तो ये 0 हो गया, ये 0 हो गया, tan inverse of 1 बचा, tan inverse of 1 कितना होता है pi by 4, pi by 4 minus pi by 4 0 हो रहा है। अच्छा उसके आगे 1 अपॉन x दिया है मतलब डिनोमिनेटर x है, तो x में भी 0 रखे तो we are getting 0 upon 0। तो यहाँ भी हमको कंडीशन क्या मिली 0 अपॉन 0 की मिली, 0 अपॉन 0 की मिली तो I can apply L Hospital rule, L Hospital rule apply कर दो। tan inverse of x का derivative 1 upon 1 plus x plus 1 upon 2x plus 1 the whole square. अब चेन रूल किसका आएगा, इसका डेरिवेटिव u upon v apply कर दो, कितना आएगा 2x plus 1 x plus 1 का डेरिवेटिव 1 माइनस x plus 1 2x plus 1 का डेरिवेटिव 2 और नीचे कितना आ जाएगा 2x plus 1 the whole square. ये चेन रूल आ गया। पाई बाय 4 कांस्टेंट है, कांस्टेंट का डेरिवेटिव 0, डिनोमिनेटर में x है, x का डेरिवेटिव 1, तो हमारे पास बचा क्या, ये पार्ट बच गया। अब इसमें 0 रख दो, यहाँ 0 रख रहे हैं तो क्या हो रहा है, यहाँ 0 रख रहे हैं तो यहाँ 1 मिल रहा है आपको, यहाँ 0 रख रहे हैं तो 1, यहाँ पे -2, यानी कहीं पे भी 0 0 कंडीशन नहीं मिल रही। अब ये नॉर्मल लिमिट हो गई हमारी, सब्स्टिट्यूट कर दो 0 और आंसर निकाल दो। तो देखो आंसर क्या आएगा, ये 0 हो गया, यहाँ 1 आया, 1 प्लस 1 2, तो ये आ गया 1/2, यहाँ पे इसको 0 रख दिए बचा 1, इसको 0 रख दिए बचा 2, 1 माइनस 2 is -1, नीचे इसको 0 रख दिए बचा 1, ये 1, तो आंसर कितना आ गया -1/2, तो -1/2 तो हमारा ये वाला आंसर हो गया -1/2। है आसान है या नहीं? ठीक है। अब देखिए क्वेश्चन में अभी the largest value of the non-negative integer a for which limit x tends to 1 minus ax plus sin of x minus 1 plus a upon x plus sin of x minus 1 minus 1 raised to 1 minus x upon 1 plus root x is equal to 1 by 4। हमको बताना है कि इस a की लार्जेस्ट इंटीग्रल वैल्यू क्या होगी, लार्जेस्ट इंटीग्रल वैल्यू क्या होगी। तो सबसे पहला काम देखो हमारे पास क्या है, सबसे पहले देखो यहाँ पर हमको दिख रहा है कि लिमिट x tends to 1 जो हमको दिया है एज it is लिख दो minus ax plus sin of x minus 1 plus a।
यहाँ x plus sine of x minus 1 minus 1, ये पूरा एज it is लिख दिए। अब जो पावर है पहले उसको देखो, ये पावर है 1 माइनस एक्स और इधर है 1 माइनस रूट एक्स, ठीक है। इस x को मैं लिख सकता हूँ 1 minus root x and 1 plus root x, यानी x का हम लोग लिख सकते हैं रूट एक्स का स्क्वायर, जैसे इसको हम लोग लिख सकते हैं 1 का स्क्वायर और रूट एक्स का स्क्वायर, और ये हो गया हमारा 1 माइनस रूट एक्स, ये हो गया a minus b a plus b। नीचे हमारे पास क्या है 1 माइनस रूट एक्स है, तो ये कट गया इधर से, क्या बचेगा 1 प्लस रूट एक्स बचेगा। अब लिमिट रख दो, लिमिट x tends to मैंने 1 रखा, 1 रखने पर ये पावर क्या हो रहा है 2 आ रहा है, इधर 1 रख दिया तो यहाँ माइनस ए आ रहा है, यहाँ 0 आ रहा है या ए आ रहा है, माइनस ए ए को काटेगा, साइन 0 0 होता है तो न्यूमरेटर 0 हो गया, यहाँ 1 रख दिए 1 0 माइनस 1, तो 1 माइनस 1 काटेगा और यह साइन 0 0, तो we are getting 0.0। तो इस पूरे ब्रैकेट के अंदर मुझे 0.0 की कंडीशन मिल रही है और पावर जो है वो 2 कुछ भी नहीं हो रहा है, मतलब एक इंटीग्रल वैल्यू मिल रही है। तो हम लोग क्या कर सकते हैं, इसको एल हॉस्पिटल में इसको अप्लाई कर दीजिए। एल हॉस्पिटल में अप्लाई करते हैं तो क्या आएगा, यहाँ पे मेरे पास आ जाएगा माइनस ए एक्स का और कॉस यहाँ आएगा x minus 1, a constant इसका डेरिवेटिव 0, यहाँ क्या आ जाएगा 1 plus cos of x minus 1, 1 का डेरिवेटिव 0, और ये 1 plus root x as it is रहेगा। और ये टोटल किसके बराबर है, ये टोटल 1/4 के बराबर, तो ये भी किसके बराबर हो गया 1/4 के बराबर हो गया। अब इसको सिंप्लीफाई करते हैं हम लोग। अब अगर मैं इधर पे 1 रखता हूँ, x tends to 1 रखता हूँ तो क्या आएगा cos 1 cos 0 होगा, cos 0 कितना होता है 1, तो माइनस ए प्लस 1 मिलेगा, यहाँ पे भी 2 मिलेगा, यानी 0 नहीं हो रहा है, तो अब सब्स्टिट्यूट कर दे इधर पे, तो ऊपर मुझको मिल रहा है माइनस ए प्लस 1, नीचे मिल रहा है मुझको 1 प्लस 1 2, है ना, 1 प्लस 1 2 क्यों, क्योंकि यहाँ 0 मिलेगा, cos 0 कितना होता है 1 होता है, तो 1 प्लस 1 2, और इसका पावर कितना है 2, ये कितना मिल गया मुझको 1/4 मिल गया, 1/4 मिल गया। तो इसका मतलब ये हो गया कि a minus a plus 1 upon 2 कितना हो गया, या तो प्लस प्लस हाफ या तो minus a plus 1 upon 2 क्या आया, माइनस हाफ आएगा, है ना, स्क्वायर रूट लेंगे तो प्लस माइनस 2। अब ये 2 से 2 कैंसिल हो गया तो माइनस ए ये उधर जाएगा तो कितना हो गया 0, तो a equal to 0 हो गया, और यहाँ माइनस ए प्लस 1 ये 2 से 2 कैंसिल होता है तो कितना आएगा माइनस 1, और minus a equal to minus 2, तो a कितना आ गया 2 आ गया। हमको पूछा क्या है, हमको पूछा है the largest value of the non negative integer, non negative, तो जो 0 होता है ये नॉन नेगेटिव में आता है और 2 भी हमारा नॉन नेगेटिव है, इस पर पूछा है the largest value, तो लार्जेस्ट वैल्यू कौन सी हुई हमारे पास 2 हुई, तो लार्जेस्ट वैल्यू 2 हुई, तो हमारा आंसर कौन सा हो गया 2 हो गया। ठीक है, लिख लो इसको भी।
देखिए कुछ क्वेश्चन अभी यहाँ पे है, आप लोग घर पे ट्राई करो। इसके लिए कुछ हिंट दे देता हूँ मैं कि limit x tends to infinity x raise to n है, तो क्या बताया था मैंने कि अगर इन्फिनिटी अपॉन इन्फिनिटी हो रहा है, x raise to n है, तो x raise to n plus 1 हमारे पास क्या जाएगा, 0 हो जाएगा। तो ये constant x raise to n मतलब n के डेरिवेटिव पे कांस्टेंट हो जाएगा और ये कांस्टेंट होगा नहीं, चलता रहेगा। तो आंसर हमारे पास क्या आएगा इसका, 0 कब आएगा, जब n की वैल्यू हमको n तक डिफरेंशिएट करना पड़ेगा। तो n की वैल्यू क्या होगी, n की वैल्यू कोई भी होल नंबर हो सकती है। सॉल्व करिएगा, x upon tan inverse of ये डायरेक्ट डिफरेंशिएट कर देना। दूसरा ln tan x upon ln sin x है, तो इसको डिनोमिनेटर में लेकर आए, tan x को क्या कर दो, cot x लिख दो, तो ln sin x upon cot x हो गया, L rule apply कर लेना। इसके कुछ आंसर मुझे देखिए कमेंट सेक्शन में बताइए क्या आता है, ठीक है। मिलते हैं अभी नेक्स्ट लेक्चर में नेक्स्ट वीक के साथ। Thank you.